Hello, good morning, welcome to the coaching Abhishek coaching service है। अगर आप लोग लोको पायलट बनना चाहते हो तो Abhishek coaching services YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। ये वीडियो थोड़ी सी लंबा होने वाली है क्योंकि आपका loco pilot CBT two exam के बारे में 100% आपको जानकारी देंगे इसी वीडियो में, कैसे एग्जाम को पास करना है, कौन से सब्जेक्ट में से कितना क्वेश्चन पूछेगा, एग्जाम कितना टाइम का होगा और आपको कौन कौन से बात का ध्यान रखना पड़ेगा, एग्जाम कहाँ पर होगा, सब कुछ। तो आइए हम लोग इसमें बात कर ले बिल्कुल शुरू से। आप लोग लोको पायलट एग्जाम का फॉर्म भरे हैं, फॉर्म भरने के बाद आपको C B T one exam हुआ होगा। C B T one exam को पास करने के बाद आपको loco pilot exam C B T two के लिए आपको फॉर्म भरवाया गया होगा। सी बी टी टू में आपको कौन से सब्जेक्ट को आपको सेलेक्ट करना होगा trade टेस्ट के लिए, वो सब चीज़ें क्या है, सारी की सारी की जानकारी आपको मिलेगी इसी में। तो चलिए इस वीडियो को शुरू कर देते हैं। उससे पहले आपको इस वीडियो को लाइक करना होगा और इस वीडियो को वैसे दोस्तों के साथ शेयर करना होगा, उसको बताना होगा आपको कि लोको पायलट के लिए स्पेशल चैनल है अभिषेक कोचिंग सर्विस है यूट्यूब चैनल, उसको देखो और उसको सब्सक्राइब कर लो ताकि तुमको किसी भी तरह कोई भी दिक्कत हो तो आप इस चैनल के माध्यम से हमसे जुड़ सके। आइए इसको शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या है, loco pilot CBT two test. Loco pilot CBT two test, loco pilot में आपका तीन टेस्ट होगा, C B T one, C B T two और सी बी टी थ्री। आ गई समझ में? सी बी टी वन आप पास करिए हैं तभी तो आप सी बी टी टू का वीडियो ये देख रहे हैं। सी बी टी टू के लिए आपको क्या सब चीज़ है, तो short listing of candidates for the second stage C B T two C B T exam shall be based on the normalised marks obtained by them in the first stage CBT exam. आप लोग सी बी टी वन एग्जाम में जितने भी आपने नंबर लाए होंगे उसका आपको नॉर्मलाइजेशन के बाद एक आपको अलग से नंबर मिला होगा। मान लीजिए अगर आपने 42 मार्क्स आप वहाँ पे लाए होंगे तो इस 42 मार्क्स आप वहाँ पे लाए होंगे तो आपको नॉर्मलाइजेशन करके हो सकता है 42 से एक दो नंबर कम मिला होगा, या फिर हो सकता है आपको 42 मार्क्स का 50% मार्क मिल गया होगा, और वो अगर पासिंग में हुआ होगा तो पासिंग के बाद आपको सी बी टी टू का फॉर्म आपको भरवा दिया गया होगा। इसके बाद देखिए, total number of candidates to be short listed for second stage shall be 15 times the community wise total vacancy for ALP and technician post notified by railway government. यानी कि ये बोल रहा है कि आप जो सी बी टी वन एग्जाम को पास किए हैं तो अगर आपके इसमें जो देखिए सीट कितनी गुना रिजल्ट निकलेगा, अगर सीट की संख्या 25,000 है तो इसका 15 गुना ज़्यादा रिजल्ट निकलेगा C B T two exam के लिए। तो सी बी टी वन एग्जाम के बाद 15 गुना रिजल्ट दिया होगा सी बी टी टू एग्जाम के लिए, वो कितना होगा, 25,000 को 15 से गुना करके कितना होगा, पंद्रह पचे पचहत्तर, पंद्रह दूना तीस, सात सही तीन सात पाँच, लगभग में 3,75,000 रिजल्ट निकला होगा। इतने सारे स्टूडेंट C B T two exam को देंगे आपके कंपटीशन में। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये सब बिल्कुल बेसिक जानकारी है, RRB की तरफ से हम इसको लेकर आए हैं।
Against the RRB as per their merit in first stage CBT. CBT one के अनुसार आपका मेरिट के, के अनुसार आपका सीबीटी टू होगा। However, railways reserve the right to increase decrease this limit in total or of any specific trades as required to ensure availability of uh, adequate. तो यानी कि रेलवे के अनुसार जितना सीट है उस सीट से वो चाहे तो पंद्रह गुना से ज़्यादा भी दे सकता है, पंद्रह गुना से कम भी दे सकता है। बस आपको एक आंकड़ा दिया कि पंद्रह गुना ज़्यादा हम रिजल्ट निकालेंगे, उसी अनुसार आप लोग पढ़ाई करिएगा, उसी अनुसार आप लोग आ, मतलब कि तैयारी करिएगा। Total duration two hour and thirty, ये है बिल्कुल काम की बात। आपका जो एग्जाम होगा वो दो घंटा तीस मिनट का एग्जाम होगा। अब इस दो घंटा तीस मिनट में आप लोग क्या करिएगा एग्जाम में, कितने सारे क्वेश्चन आएंगे, कहाँ से आएंगे, किस तरह से टेस्ट होगा, सारी जानकारी लीजिए ना, आगे हम बता रहे हैं। देखिए, the second stage CBT shall have two part, part A and part B as detailed below. Part one, देखिए आपका जो एग्जाम होगा वो दो पार्ट में होगा, Part A एग्जाम होगा, Part B exam होगा। यानी एक ही दिन में एक ही साथ में सीबीटी टू एग्जाम में दो एग्जाम होगा। Part A exam, देखिए Part A exam और Part B exam, ढाई घंटे का जो समय मिला है, Part A exam में आपको नब्बे मिनट का समय मिलेगा, उसमें आपको एक सौ क्वेश्चन आपको करना होगा। Part B के लिए अलग से फिर से आपको बिल्कुल साथ ही साथ साठ मिनट का आपको एक्स्ट्रा समय मिलेगा, पचहत्तर क्वेश्चन फिर से डाल देगा trade test. Part A में आपका होगा नॉर्मल टेस्ट, जिसमें कि math, reasoning, basic science and engineering और करंट अफेयर्स में से सौ क्वेश्चन पूछेगा। इसके बाद Part B exam उसी समय शुरू हो जाएगी, फिर आपको कोई वार्निंग वगैरह कुछ नहीं, Part A खत्म हुआ Part B ऑटोमेटिक शुरू हो जाएगी। तो उसके लिए आपको मिलेगा साठ मिनट, यानी सिक्सटी मिनट का समय मिलेगा और आपको क्वेश्चन पूछेगा पचहत्तर, और वो पचहत्तर क्वेश्चन कहाँ से पूछेगा, आप जो trade सेलेक्ट किए हैं, आप जो सोचे हैं कि हम फिटर से ही हमको एग्जाम देना है, इलेक्ट्रीशियन से ही हमको एग्जाम देना है, वहीं से क्वेश्चन पूछेगा पचहत्तर। तो आगे उसका भी चर्चा है कि आपको कौन सा trade सेलेक्ट करना चाहिए, तो आप बिल्कुल वीडियो को देखिए, कोई भी स्टूडेंट इस वीडियो को छोड़ के नहीं जाएगा। अगर वो गया तो उसको सीबीटी टू एग्जाम के बारे में पूरा नॉलेज नहीं मिल पाएगा, फिर वो मार्केट में भटकता रहेगा। कोई भी ऐसा वीडियो यूट्यूब पे अपलोडेड नहीं है पहले से, तो इस बात की फुल गारंटी आपको पूरा देखना होगा इस वीडियो को। सीबीटी टू का अगर आपको जानकारी चाहिए तो आपको आधा अधूरा नॉलेज नहीं रखना है। तो देखिए इसमें ड्यूरेशन आपका नब्बे मिनट का है। Part A के लिए हम बात कर रहे हैं फिलहाल में। ड्यूरेशन आपका नब्बे मिनट का समय है और नंबर ऑफ क्वेश्चन आपका हंड्रेड है, यानी एक सौ क्वेश्चन है, नब्बे मिनट का समय है। क्या सब सिलेबस दे रहा है एक बार देख लेते हैं, फिर आपको हम बताएंगे अपनी तरफ से। देखिए minimum percentage of marks for eligibility in various category U R. अब देखिए कितने स्टूडेंट का जो पासिंग मार्क है, रेलवे के अनुसार पासिंग मार्क देने का क्या मतलब होता है, इसका मतलब ये होता है कि अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं, अगर आपको एग्जाम को क्वालिफाई करना है तो आपको कम से कम, अगर आप जनरल कैटेगरी से तो आपको चालीस परसेंट से कम नंबर आपका नहीं होना चाहिए। आपको चालीस परसेंट से जितना ज़्यादा नंबर लाना है आप ला दीजिए, लेकिन चालीस परसेंट से कम नंबर नहीं होना चाहिए। ऐसा पहले के रेलवे के किसी भी एग्जाम में अब तक नहीं हुआ है, लेकिन इस बार के एग्जाम से ऐसा हुआ है। तो आपको कितना नंबर चाहिए? चालीस परसेंट तो बोल रहा है कि चालीस से पहले तो बाबू हम लेंगे नहीं आपका, और चालीस से ऊपर लाने वाले स्टूडेंट की अगर संख्या काफ़ी ज़्यादा हो गई, पाँच लाख दस लाख हो गई, तो हम इस चालीस परसेंट को हम बढ़ा के पचास परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट, पचहत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट, जितना हमको मन हो उतना हम कर सकते हैं, लेकिन चालीस परसेंट से कम हम नहीं लेंगे। तो अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो आपको नंबर आना चाहिए चालीस परसेंट से कम नहीं आना चाहिए, पचहत्तर अस्सी परसेंट आना चाहिए। और चालीस परसेंट भी नहीं आना चाहिए, चालीस परसेंट लेके क्या करेगा, पास कराएगा ही नहीं, क्योंकि सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट नंबर लेकर के स्टूडेंट बैठा रहता है, उसको नहीं मिल पाते, तो चालीस परसेंट वाला का होगा कभी नहीं होगा। लेकिन एक मिनिमम बिल्कुल एक सेट किया है रेलवे की चालीस परसेंट से कम का नहीं लेंगे, भले भर्ती में सीट खाली रह जाए। तो चालीस परसेंट आपका है जनरल कैटेगरी का, ओबीसी कैटेगरी का तीस परसेंट है, एससी कैटेगरी का तीस परसेंट है, एसटी कैटेगरी का पच्चीस परसेंट है। इसको आप लोग बिल्कुल ध्यान रखिएगा, इससे डबल हमको नंबर चाहिए। जितना इसमें बोल रहा है, अगर आप एसटी कैटेगरी से आते हैं तो आपको नंबर चाहिए कम से कम पचास परसेंट नंबर, अगर आप एससी कैटेगरी से आते हैं तो कम से कम आपको नंबर चाहिए साठ परसेंट, अगर आप ओ जनरल से आते हैं आपको कम से कम नंबर चाहिए अस्सी परसेंट, तो आपका सिलेक्शन होगा। ये आप बिल्कुल रख ले, हमको इतना नंबर चाहिए। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और हम लोग देखते हैं इसमें क्या है कि these percentage of marks for eligibility may be relaxed by two percent for PWD candidates in case of shortage of PWD candidates against vacancy reserved for them. देखिए पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए भी वैकेंसी में सीट जो है रिजर्व रहती है, चाहे वो जनरल कैटेगरी से पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, मतलब विकलांग कोटा में, विकलांग में जो भी आता है ना उसके लिए सीट रिजर्व रहता है। अब उसकी संख्या उतना नहीं पूरेगा ना तो उसको दो परसेंट का रिलैक्स हम दे सकते हैं, ऐसा रेलवे का कहना है। वैसे स्टूडेंट बहुत पूर जाता है, बहुत पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट बहुत सारा है जो कि एग्जाम की तैयारी करता है और वो भी जनरल कैटेगरी से अच्छा स्टूडेंट मतलब नंबर लाता है, फिर भी उसके लिए सीटें आरक्षित है, उसके लिए क्या नियम है वो यहाँ पे जानना बेहद ज़रूरी है। और हमारे चैनल को तो सभी तरह के स्टूडेंट देखते हैं, तो इसलिए हमें बताना मेरा फर्ज बनता है। तो चलिए ये रहा आपका डीक्यू कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए दो परसेंट को रिलैक्स मिलेगा। आगे देखते हैं the marks scored in part A. आप लोगों को मजा नहीं आ रहा है, आगे देखिए मजा आएगा आपको। ट्रेड सिलेक्शन में आपको थोड़ा दिक्कत होगा होगा ना, लेकिन आप लोग इस वीडियो में हंड्रेड परसेंट क्लियर हुआ कि आपको कौन सा ट्रेड मिल सकता है, क्या सब आपके ट्रेड को मिलने की संभावना होगी। बिल्कुल आगे है वो वीडियो, देख ले, देखना ना भूले। बिल्कुल इस वीडियो कोई भी स्टूडेंट छोड़ के नहीं जाएगा, नहीं तो बहुत पछताएगा। Shall be issued for short listing, ये क्या हुआ, shall be used for short listing for candidates for um, future stage of recruitment process and subject to the uh, condition that the candidates in securing qualifying mark in part B.
क्या था, the marks scored in part A along shall be used for short listing for candidates for future stage. अब देखिए इसका कहने का मतलब ये हुआ कि आप Part A में देखिए एग्जाम तो आपका Part A भी लेगा, Part B भी लेगा, साथ ही साथ लेगा, लेकिन रेलवे का कहना ये है कि पार्ट बी, Part A ही आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपका जो आगे का जो जैसे कि जो स्टूडेंट टेक्नीशियन के लिए आ रहे हैं उसका तो साइको टेस्ट नहीं होगा, उसका सी बी टी वन एग्जाम लिया तो उसका भी मेरिट में नहीं जुड़ेगा, उसका Part B का भी मेरिट में नहीं जुड़ता। तो Part A exam है, सी बी टी 2 एग्जाम का Part A जो एग्जाम है, इसी Part A exam के अनुसार आगे के सिलेक्शन के लिए, आगे के प्रोसेस के लिए आपका मेन जो है मेरिट तैयार किया जाएगा। Part A C B T two exam part A हमेशा ध्यान रखिए, जिसमें math reasoning, general math reasoning, current affairs और बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग का जो क्वेश्चन पूछेगा वही आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसी में से आपका मेरिट तैयार होगा। आप जितना अच्छा नंबर लाएगा आपका मेरिट उतना ही अच्छा बनेगा, आपको उसी अनुसार आपको पोस्ट मिलेगा, जगह मिलेगा, कहाँ पे आपको ड्यूटी करनी, सब कुछ। तो Part A बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपका मेरिट वहाँ से तैयार होता है। अब Part A में काफ़ी अच्छा नंबर आपने ले आया और Part B में आपका है जीरो नंबर, पच्चीस नंबर, तीस नंबर, आपको वहाँ पे क्वालिफाइंग ही नहीं है, तो Part B को भी आपको क्वालिफाइंग करना है। अब हम बिल्कुल एक नज़र में आपको हम बता देते हैं कि एग्जाम जब आप दीजिएगा Part A exam, इसमें देखिए एक सौ एक क्वेश्चन का एग्जाम होगा, नब्बे मिनट का आपको समय देगा। इस नब्बे मिनट में देखिए आपका मैथ में से आपको क्वेश्चन आएगा बीस नंबर, रीजनिंग में से आपको क्वेश्चन आएगा बीस नंबर, और बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग से जो क्वेश्चन आएगा वो क्वेश्चन आएगा चालीस, और करंट अफेयर्स में से क्वेश्चन आपको आएगा वो ओ गॉड, और देखिए करंट अफेयर्स में जो क्वेश्चन आएगा चालीस, यानी कि चालीस और चालीस अस्सी हो गया, और वो क्वेश्चन आपको आएगा बीस नंबर क्वेश्चन, तो इधर से ले लीजिए। तो इस तरह से आपका इसमें शायद पच्चीस पच्चीस आता है, हम थोड़ा कंफ्यूज हो रहे हैं, पच्चीस पच्चीस और यहाँ से दस क्वेश्चन आती है। तो इस तरह चाहे पच्चीस रहे चाहे बीस रहे, सिलेबस बस वही है, टॉपिक सेम वही पढ़ना है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। तो the syllabus for part A shall be as below mathematics, number system, BODMAS. अब देखिए, अब मैथ में से जो Part A का जो सिलेबस है वो मैथ में से कौन कौन से चैप्टर आपको पूछ रहा है। तो मैथ का जो सिलेबस है सी बी टी वन के अनुसार, सी बी टी वन में जो है वही सी बी टी 2 में भी है। देखिए सी बी टी वन में जो मैंने आपको बताया था इस, इससे जस्ट पहले वाला वीडियो में, वही चीज़ इसमें भी देखिए। उसमें देखिए क्या है कि आपको मैथमेटिक्स में देखिए नंबर सिस्टम है, बोडमास रूल है, उसका फिर डेसिमल है, फ्रैक्शन है, L C M, H C F, ratio and proportion, उसका percentage, mensuration, time and work, time and distance, simple and compound interest, profit and loss, algebra. इसके बाद देखिए Geometry, trigonometry, elementary, elementary mathematics होगा, एलिमेंट्री स्टैटिक्स यानी कि संख्या पत्ती, स्क्वायर रूट, एज कैलकुलेशन, उसके बाद calendar and clock, pipe and cistern एटिस, यानी टोटल आपको 19 टॉपिक बताया रेलवे अपने अनुसार कि तुम 19 टॉपिक पढ़ के आओ, हम तुमको इसी में से क्वेश्चन पूछ लेंगे, दो चार टॉपिक और भी प्रोबेबिलिटी वगैरह उस सब में से क्वेश्चन भी आपको आएगा एग्जाम में। अब देखिए इस, इसी का आपको हिंदी में लिखा हुआ है। अ, फिर देखिए आपका general intelligence and reasoning analysis, alphabetical number series, ये सब आपको सी बी टी वन बता चुका, coding decoding, mathematical operations, relationship, syllogism, jumbling, Venn diagram, data interpretation and इस तरह से है। ये सब आपको टॉपिक आपको आ रहा है रीजनिंग में से। वीडियो थोड़ा लंबा बने इसलिए थोड़ा स्किप करके चलते हैं। ये सब है। उसके बाद देखिए रीजनिंग हो गया ये। उसका फिर देखिए बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग, इसमें से क्वेश्चन पूछ रहा है आपका 40। इसमें देखिए क्या सब चीज़ पढ़ रहा है। इसमें देखिए the, the broad topic that are covered under this shall be engineering drawing. तो अब इंजीनियरिंग ड्राइंग के अंदर में आपको projections, views, drawing, instruments, lines, geometric, उसका फिगर्स, सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन। अब देखिए यहाँ पे देखिए इसके बारे में एक छोटी सी कहानी मैं आपको बता रहा हूँ कि पिछला जो एग्जाम हुआ था 2018 में रेलवे एग्जाम लोको पायलट के लिए, अब बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग में से क्वेश्चन आ रहा है आपको ड्राइंग का। ड्राइंग का इतना सारा चीज़ दे दिया। बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग में स्टूडेंट ने क्या किया, वो पटना गया और पूरा का पूरा फोकस जो है वो ड्राइंग पे कर दिया, पूरा मेहनत कर दिया पूरा बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग का ड्राइंग में से। और इसमें क्वेश्चन कितना पूछा, दो क्वेश्चन, उसमें से एक क्वेश्चन बहुत ईजी पूछा, एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा हार्ड पूछा, वो किसी से बना ही नहीं और पूरा का पूरा टाइम बर्बाद हो गया। तो ड्राइंग में से क्वेश्चन सिर्फ दो ही आते हैं, उसमें से एक क्वेश्चन का ज़्यादा संभावना है कि आपको पेज पूछ दे कि ए फोर साइज का क्या साइज होता है, और उसके अलावा एक कोई प्रोजेक्शन से पूछ दे, और ज़्यादा कुछ डीप में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए इसको साइड रखिए। उसका फिर देखिए उसका फिजिक्स का जो टॉपिक है वही इसमें पढ़ना है। मेजरमेंट है, मास वेट एंड डेंसिटी है, वर्क पावर एनर्जी है, स्पीड एंड वेलोसिटी है। इसके बाद देखिए heat and temperature, basic electricity. इसके बाद फिर देखिए आपका है lever and simple machines, occupational safety and health, environment education, IT literacy. यही आपका बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग है, और ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना डीप से। उसका फिर देखिए बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग वही हिंदी में लिखा हुआ है, जो भी पढ़ना है पढ़ लीजिए। फिर देखिए आईटी साक्षरता मतलब कंप्यूटर से क्वेश्चन पूछेगा, दो तीन क्वेश्चन पूछता है। जनरल, अब फिर देखिए आपका general awareness on current affairs in science and technology, sports, culture, personalities, economics, politics and any other subjects to importance. मतलब सी बी टी वन में जो चीज़ पढ़े थे करंट अफेयर्स ग्रुप में, जनरल अवेयरनेस ग्रुप में, वही चीज़ सी बी टी टू में भी पढ़ना है हमको।
फिर देखिए ये रहा। अब हम लोग बात करते हैं Part B का। Part A exam जैसे ही आपका खत्म होगा, Part A exam खत्म होने के बाद Part B exam शुरू हो जाएगी और Part B exam के लिए भी आपको 60 मिनट यानी 60 मिनट का आपको समय मिलेगा। 60 मिनट में आपको जो क्वेश्चन करने हैं 75, और उस 75 क्वेश्चन की जो खास बातें हैं वो देखिए यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन 75, प्रश्नों की संख्या 75 है। और क्वालिफाइंग मार्क, पिछला वाला जो एग्जाम था उसमें तो जनरल एससी एसटी ओबीसी के लिए अलग अलग कर दिया था, लेकिन रेलवे इसमें बोल रहा है कि Part B में चाहे तुम एससी से हो एसटी से हो, तुम्हारा टांग टूटा है या हाथ टूटा है, इससे हमको मतलब नहीं है, तुमको सेवेंटी, थर्टी फाइव परसेंट नंबर हमको ला के दो। trade टेस्ट में जो आईटीआई किया है ना, वहाँ पे जाके क्या किया है, आईटीआई कॉलेज में जाके क्या किया है, पॉलिटेक्निक कॉलेज में या बीटेक कॉलेज में जाके क्या किया है, तो इसका तुमको trade टेस्ट के रूप में देना पड़ेगा। इसमें हम कोई छूट नहीं देंगे, चाहे कोई भी कैटेगरी से रहो। तो इसमें qualifying mark 35%, this is applicable to all candidates and no relaxation, relaxation in permissible, यानी कि 35% मार्क्स है और इसमें कोई रिलैक्सेशन नहीं है। 35% नंबर आप लाइएगा, क्वालिफाइंग है, तब हम आपको क्वालिफाई करेंगे। बाकी का 35 से अगर काम है कम है और Part A में चाहे आपका 100% नंबर ही काहे है तो हम नहीं ले पाएंगे। तो ये रहा आपका। तो Part B भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है आप लोगों के लिए। This part is qualifying in nature, nature and shall have questions from the trade. अब देखिए आपको trade टेस्ट में क्या सब देना है। trade टेस्ट होगा और trade टेस्ट का जो सिलेबस है वो डीजीईटी syllabus होना चाहिए। डीजीईटी यानी कि आईटीआई का जितने भी सारे trade टेस्ट होते हैं ना, देखिए रेलवे जो का जो बनाया ना वो बहुत चालाक है। वो Part A में बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग डाल दिया, जो कि इंजीनियरिंग के स्टूडेंट को काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है और आईटीआई के स्टूडेंट को हेल्प नहीं करता है। और जो स्टूडेंट इंजीनियरिंग करके आया है उसको Part B में बोला कि आईटीआई का trade टेस्ट तुमको देना पड़ेगा, चाहे तुम बीटेक ही का ही नहीं किया है। तो यहाँ पर दोनों जगह पर बैलेंस कर दिया इस, इस अनुसार। तो डीजीईटी जो है ना वो आईटीआई का जो सिलेबस बनाती है वो डीजीईटी संस्था ही बनाती है। तो डीजीईटी का जो सिलेबस है वही पूछेगा एग्जाम में। अब देखिए candidates with ITI trade apprenticeship qualifying will the requirement, आगे बताते हैं। अब देखिए आपको बस वही है कि 10+2 भी है तब भी हम आगे इसके लिए एक लिस्ट बनाए हुए हैं, उसको आपको हम दिखा देते हैं।
हम्म, ये देखिए, अब देखिए फाइनल बात ये समझ लीजिए आप लोग कि अगर आप लोग आईटीआई किए हैं तो आपको आईटीआई में से जो अब जो भी स्टूडेंट आईटीआई किए हैं, इलेक्ट्रीशियन से किए हैं या फिर वायरमैन से किए हैं, उसका तो बिल्कुल फिक्स है। अगर आप वायरमैन से आईटीआई किए तो आपको वायरमैन का जो ट्रेड टेस्ट देना है वो दे सकते हैं। लेकिन जो स्टूडेंट प्लस टू करके आए हैं या फिर जो स्टूडेंट बीटेक करके आए हैं उसको कौन सा टेस्ट देना पड़ेगा, उसमें कौन सा वो आईटीआई का कौन सा ट्रेड वो सेलेक्ट करेंगे। और हमने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से किया है तो हम हम हमारे पास क्या सब ऑप्शन है आईटीआई का ट्रेड टेस्ट को सेलेक्ट करने का, उसी का लिस्ट यहाँ पे दिया हुआ है। आप लोग समझ लीजिए ये लिस्ट जो है स्पेशली जो कि है वो बीटेक या फिर पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट के लिए है। बिल्कुल देखिए, इंजीनियरिंग डिसिप्लिन इन डिप्लोमा या फिर डिग्री के लिए देखिए, जो भी स्टूडेंट जो है electrical engineering and combination of various streams of electrical engineering, जो भी स्टूडेंट इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से किए हैं डिप्लोमा या फिर डिग्री या फिर इलेक्ट्रिकल से इलेक्ट्रिकल के से संबंधित किए हैं, तो उसके लिए जो आपके पास ट्रेड का ऑप्शन है, आप इलेक्ट्रीशियन ट्रेड सेलेक्ट कर लीजिए या फिर इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक या फिर वायरमैन वाइंडर या फिर refrigeration and air conditioning mechanic, आपके पास सिर्फ यही ऑप्शन है। जो स्टूडेंट इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा या फिर बीटेक किए हैं उसके पास क्या सब ऑप्शन है, एक बार फिर से सुन लीजिए, इलेक्ट्रीशियन, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक या फिर वायरमैन या फिर वाइंड आर्मेचर वाइंडर या फिर refrigeration and air conditioning mechanic, ठीक है, आरएसी ट्रेड। इसके अलावा कोई ट्रेड वो सिलेक्ट नहीं कर सकते। अगर हमने इलेक्ट्रिकल से इंजीनियरिंग किया है तो हम फीटर को सिलेक्ट नहीं कर सकते। उसके बाद दूसरा जो चीज़ है electronics engineering and combination of various streams of electronics engineering, जो भी स्टूडेंट इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग से पॉलिटेक्निक या फिर बीटेक किए हैं या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स से संबंधित किसी दूसरे ब्रांच से किए हैं तो उसके लिए क्या सब है, उसके लिए बस दो ट्रेड है, एक है इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, दूसरा है electronic mechanic radio and TV. वो दो, दो में से कोई एक को सेलेक्ट कर सकते हैं। उस पर देखें तीसरा mechanical engineering and combination of various streams of mechanical engineering. आपने अगर मैकेनिकल से अपने इंजीनियरिंग किया है फिर मैकेनिकल समझ दूसरे चीज़ से ऑटोमोबाइल या फिर ट्रैक्टर से, तो इसके लिए आपके लिए क्या सब चीज़ें ऑप्शन में है, फीटर है, mechanic motor vehicle, tractor mechanic, mechanic diesel, turner, machinist, refrigeration and air conditioning mechanic, उसके बाद heat engine, millwright maintenance, मैकेनिक, ये सब है उसके लिए ऑप्शन। उसके बाद है ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग से जो स्टूडेंट किए हैं बीटेक या फिर diploma, combination of various streams of automobile engineering, तो उसके लिए क्या सब ऑप्शन है? उसके लिए है mechanic motor vehicle, tractor mechanic, mechanic diesel, heat engine, refrigeration and air conditioning mechanic. और जो स्टूडेंट एच एस यानी कि पी सी एम से जो किए हैं प्लस टू किए हैं, उसके लिए क्या सब ऑप्शन है? यानी कि टेन प्लस टू से जो आए हैं फिजिक्स और मैथ के साथ में, उसके लिए आपके पास ऑप्शन है इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक और वायरमैन। आप इस तीन में से कोई एक को सिलेक्ट कर सकते हैं। एक है इलेक्ट्रीशियन, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक और उसके बाद है वायरमैन। इसमें से कोई भी चीज़ आप सेलेक्ट कर सकते हैं वो ट्रेड टेस्ट के लिए। तो आपको इस बात का पूरा ज्ञान मिल गया होगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। और आगे क्या है, सी बी टी 2 एग्जाम की आपको तैयारी करनी है, लोको पायलट एग्जाम की तैयारी करनी है, तो आपको हमारा ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर लीजिए, या फिर आप हमारा ऑफलाइन क्लास हमारे हॉस्टल में आके पढ़ लीजिए, या फिर आप घर बैठे हमारी किताब को पढ़ना चाहते हैं तो आप इसको पढ़ लीजिए, इसके बारे में जानकारी दे रहे हैं। लोको पायलट एग्जाम बुक्स 2020 CBT 1 और CBT 2 के लिए आपको ये सभी किताबों को काम करेगा। बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग का मैंने किताब लिखा है, मैथ का है, रीजनिंग का है, जनरल अवेयरनेस है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायोलॉजी है, करंट अफेयर्स है। ये सारी की सारी किताबें आपको बंडल बना के आपके घर पे भेज दी जाएगी। बस आप इसका ऑर्डर कर दीजिए, हमारे व्हाट्सएप पर आ जाइए, हमारा व्हाट्सएप नंबर आपको यहाँ से मिल रही है, या फिर इस वेबसाइट पे भी जा सकते हैं ओके जाना डॉट कॉम, या फिर ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है, आप इस नंबर पे कांटेक्ट करिए, आपको मुझसे बात हो जाएगी। चलिए इस वीडियो में बस इतना ही। कोई भी बात अगर आपको छूट गई होगी तो हमने तो पूरा कोशिश किया कि आपको बना के बताए इस वीडियो के माध्यम से, और कोई चीज़ छूट गई होगी तो आप हमें कमेंट कर दीजिए। और आप हमारा, अगर आप लोको पायलट एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आप इस मास्टर नोट्स को मंगवा लीजिए, आपका इसी से तैयारी 100% होगी। हमने काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट को तैयारी करवाया और वो स्टूडेंट एग्जाम को पास करके भी दिखाए। अगला वीडियो जो होगा सी बी टी 3 यानी कि साइको टेस्ट के ऊपर होगा और उसको भी देखना बनता है। वैसे इसके ऊपर हम वीडियो बना चुके हैं, लेकिन अब ऑफिशियली उस पर जो रेलवे के अनुसार जो नोटिस है उस पर हम इसको वीडियो को बना रहे हैं, तो आप लोग इसको ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। हम उम्मीद करते हैं आपको हमारा ये मेहनत भरा काम पसंद आया, इसके लिए आप लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने आईटीआई के दोस्तों को सब्सक्राइब करवाइए, इंजीनियरिंग के दोस्तों को सब्सक्राइब करवाइए। और अगर आपको कोई पूछे लोको पायलट बनने के बारे में तो आप हमारा अभिषेक कोचिंग सर्विस है यूट्यूब चैनल, आप उसको बताइए कि इस चैनल पे जाओ, सारी जानकारी मिल जाएगी। और बिल्कुल जानकारी तो है ही, हमने खुद दो बार लोको पायलट एग्जाम को पास किया 2014 में, 2018 में, आप वीडियो जाके देख सकते हैं। तो थैंक यू सो मच, आपको फिर से मिलते हैं किसी और वीडियो में। और हाँ, आप smart video coaching, master notes या फिर अभिषेक कोचिंग हॉस्टल को आप जरूर ज्वाइन कर लीजिए। तैयारी अगर आपको करनी है, अगर आप बनना चाहते हैं लोको पायलट तो आपको तैयारी अभी से करनी पड़ेगी। आपको ये नहीं सोचना है कि हम जब वैकेंसी आएगी तो हम तैयारी कर लेंगे, तो आप पीछे रह पाएंगे। तो थैंक यू सो मच.